सो, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि why there is time value of money. जैसे कि मैंने आपको अभी बोला कि Time Value of Money क्यों है, what are the reasons for time value of money. Revision हमारा हो चुका है, सब कुछ हो चुका है। अब Time Value of Money क्यों है वो देख लेते हैं, ठीक है। <clears throat> ये आपने CA फाउंडेशन में पढ़ा रहेगा, बट आई डोंट नो आपको याद है या नहीं। <clears throat> जस्ट गो थ्रू करते हैं कि Time Value of Money क्यों है, ठीक है। <clears throat> तो let us take an example कि आप लोग पानीपुरी खाते हैं, पानीपुरी, पानीपुरी पता है आपको? इसको अलग-अलग, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग नाम है। कहीं पे पताशा कहा जाता है, कहीं पे पुचका कहा जाता है, कोलकाता साइड, आसाम साइड पुचका कहते हैं, गोलगप्पा बोलते हैं, अलग-अलग नाम है। पानीपुरी, पानीपुरी पता है ना? <clears throat> यस, मेरे को पता है आप लोगों को पानीपुरी बहुत भाती है। देखिए, सपोज आप एग्जाम्पल लेते हैं कि आप लोग 2005 से पानीपुरी खा रहे हैं। <clears throat> 2010 में भी आप खाते थे, 2015 में भी खाते हो और 2021 में अभी भी खा रहे हो। अभी तो सब बंद पड़ा है लॉकडाउन के कारण। लॉकडाउन नहीं, ये जो भी सिचुएशन चल रही है उसके हिसाब से बाहर खाना नहीं चाहिए, लॉकडाउन तो खत्म हो चुका है समझो। तो द पॉइंट इज दैट ये पानीपुरी 2005 में कितने में मिलती थी, किसी को पता है? 2005 में ये पानीपुरी, उसको क्या कहते हैं आप? वो एक पताशा, क्या पताशा कहते हैं? पताशा, बिपाशा नहीं, पताशा। <laughs> क्या कह-, फुग्गे कहते हैं, फुग्गे हमारे यहाँ पे फुग्गे, कुछ लोग उसको फुग्गे कहते हैं, एक फुग्गा, दो फुग्गा, कोई पताशा कहता है, कुछ भी। बलून नहीं होता, फुग्गे यानी बलून नहीं, अलग चीज है ये, पानी पूरी वाला फुग्गा, ठीक है। तो 2005 में 2 रुपए में 5 फुग्गे आते थे, 5 पानीपुरी। 2010 में 5 रुपए में 5 आने लगी। 2015 में 10 रुपए की 5 आने लगी और 2021 में आज, आज 20 रुपए में 5 आती है। आज कितने में आती है? 20 रुपए में 5। आप में से कोई अगर आज भी 2 रुपए वाली 5 खा रहा है तो मैं आपसे अनुरोध करूंगा, I will request you not to eat that panipuri. 2 रुपए में 5 फुग्गे वाली पानीपुरी ना खाए, ठीक है।
तो see the now see what is time value of money, just I will try to explain you the concept. क्या है ये देखिए। अब आप 2005 में दो रुपए में पांच पानी पूरी मिल रही थी। अगर आप 2005 में ये दो रुपए बचा के रखते और सोचते कि मैं 2021 में दो रुपए की पानी पूरी खाऊंगा, तो क्या आपको दो रुपए में पांच पानी पूरी मिलती है? यहाँ पे नहीं मिलती। यहाँ दो रुपए में कितनी पानी पूरी मिलती है आपको? आधी पानी पूरी तोड़ के, वो भी नहीं मिलती आजकल। दो रुपए में तो भगा देंगे आपको, वो दो रुपए दे देगा आपको पानी पूरी वाला, बेटा दो रुपए ले, चार रुपए का कहीं और कुछ खा ले, ऐसा हो जाएगा। So the point is, with the passage of time the value of money decreased. दो रुपए में पहले पांच पानी पूरी मिल रही थी, अब दो रुपए में कुछ नहीं मिल रहा, अब बीस रुपए में पांच पानी पूरी मिल रही है। तो with the passage of time the value of money decreased and that is nothing but time value of money. समझ रहा है आपको? सो ये क्यों हुआ? Because of inflation. ये Time Value of Money क्यों हुआ? ये ये बिकॉज ऑफ इन्फ्लेशन। सो हमारा फर्स्ट रीजन जो है why there is time value of money, reasons for having time value of money, the reason number one is inflation. Reason number one, one क्या है? इन्फ्लेशन। रीजन नंबर वन क्या है? इन्फ्लेशन। समझा आपको ये रीजन नंबर वन इन्फ्लेशन, समझ गया? नाउ सी, अब मैं समझो आपको, मैं आपको बोलूं कि बेटा मैं आपको पार्टी दूंगा, लेकिन आज नहीं, आपके रिजल्ट के बाद पार्टी दूंगा। तो आप बोलेंगे ये क्या बात हो गई, भूख आज लगी है तो खाना आज ही खाएंगे ना कि कल खाएंगे, रिजल्ट के बाद खाएंगे? ऐसे थोड़ी ना चलता है। मेरे को आज ही चाहिए। There is always a preference कि मेरे को आज ही चाहिए, जो भी चीज है मेरे को आज दीजिए, ठीक है। So that is the preference for present consumption. आपको हमेशा एक प्रेफरेंस रहता है अभी के लिए, ठीक है, अभी भूख लगी है, अभी खाना खाना है, ठीक है। So second reason for having time value of money is preference for present consumption. Example party. Party का मैंने आपको बोला ना, ठीक है, समझो आपको ये। नंबर थ्री, सपोज आपके सिटी में सीसीडी नहीं है, सीसीडी नहीं है, सीसीडी पता है कैफे कॉफी डे, हाँ, या मैकडोनल्ड्स नहीं है, और आपके पास आज इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है कि उनको उनकी एजेंसी अलॉट करनी है, फ्रेंचाइजी अलॉट करना है मैकडोनल्ड्स को या फिर सीसीडी को, तो आपके सिटी में आपके पास अपॉर्चुनिटी है। तो आज मेरे पास इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है, अगर मैं बोलूं कि छह महीने बाद करेंगे तो छह महीने के अंदर तो कोई दूसरा आदमी लेके आ जाएगा ना वो प्रपोजल, वो कोई दूसरा आदमी खोल लेगा। सो इसके लिए पैसों का वैल्यू मुझे आज ज्यादा है। <clears throat> Today the value is more than tomorrow. अगर आप आज हॉस्पिटल में एडमिट है for example, the preference for present consumption का मैं बता रहा हूं, तो आपको आज ही फीस भरनी है ना, हॉस्पिटल के पैसे आज लगने वाले, कल नहीं लगेंगे। तो preference for present consumption. Then we were discussing about investment opportunity. आज मेरे पास इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है, एग्जाम्पल मैकडोनल्ड्स, सीसीडी एक्सेट्रा। तो आज आपके पास इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है तो आज ही आपको पैसे चाहिए, ठीक है, समझा आपको ये क्लियर है पक्का? एंड देन सपोज मैं एक, अगर आप लोग मुझे बोलेंगे, बच्चे लोग मुझे बोलते सारे कि सर एक काम कीजिए, आप पूरा बैच कर लीजिए, हम आपको बाद में फीस देंगे, तो सब लोग खुश, वाह ऐसे ही होना चाहिए ना। <laughs> But then there will always be a risk, कोई बच्चे देगा कोई बच्चा नहीं देगा, तो फ्यूचर में मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा मेरा फीस, जो फीस है अपनी वो मुझे मिलेगी या नहीं मिलेगी कुछ पता नहीं है। तो there is a risk of receiving money in future and that is why it is having time value of money now. I am having its value now. मुझे आज ही पैसा दे दो, मुझे फ्यूचर की कोई गारंटी नहीं है आप लोगों की। मतलब ऐसा एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल है बेटा, एग्जाम्पल के साथ इमोशनल नहीं होना है, ठीक है, don't get emotional with the example. ये आपके जैसे बच्चे होते हैं जो बचपन में इलेवन ट्वेल्थ में जब वो रिटायरमेंट या डेट ऑफ द पार्टनरशिप में करते रहते solve, X and Y were partner, Y died, तो आपके जैसे बच्चे रोने लग जाते हैं। इमोशनल नहीं होना बेटा, वो वाई जो डाइड है ना वो बुक्स के अंदर डाई हुआ है। Don't get emotional with the example, <laughs> ठीक है। Yes, risk of uncertainty of receiving money in future. Example, Student fees. ये एग्जांपल इसके लिए दिखा रहा हूं ताकि आपको याद रहे सब कुछ। Yes, have you written this much? अगर इतना लिख दिया होगा तो आगे बढ़ते हैं अपन।